दोस्तों, देश की राजधानी नई दिल्ली G20 summit के लिए पूरी तरह तैयार हो चुकी है। मेहमानों की सुरक्षा से लेकर उनके खाने पीने और ठहरने तक की व्यवस्था को लेकर खास इंतजाम किए गए हैं। भारत G20 के मौजूदा अध्यक्ष के रूप में 9 और 10 सितंबर को नई दिल्ली में G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है। G20 summit की तैयारी के लिए सड़कों को दुरुस्त किया गया है। फव्वारे और सड़क के किनारे खूबसूरत आर्ट वर्क भी बनाए गए हैं, मूर्तियां लगाई गई हैं। सबसे बड़ी बात ये कि Pragati Maidan को वक्त से पहले ही नए डिजाइन में फिर से तैयार किया गया है। दिल्ली में अगर हम बीते कुछ वर्षों में नज़र डालें तो पाते हैं कि 2010 में कॉमनवेल्थ गेम्स जैसा बड़ा इवेंट यहाँ हुआ था। कॉमनवेल्थ गेम्स ने एक तरह से दिल्ली की कायापलट कर डाली थी। आइए आज हम जानते हैं कि 2010 में कॉमनवेल्थ गेम्स के लिए और अब 2023 में G20 summit के लिए दिल्ली को कितना बदल दिया गया। साल 2010 में दिल्ली में कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे। इकहत्तर राष्ट्रमंडल देशों के कुल चार हज़ार तीन सौ बावन एथलीटों ने 21 खेलों और दो सौ बहत्तर स्पर्धाओं में हिस्सा लिया था। तब ये उस वक्त तक का सबसे बड़ा राष्ट्रमंडल खेल यानी कॉमनवेल्थ गेम्स बन गया था। इस आयोजन के लिए दिल्ली में ढेरों काम किए गए थे। Doctor Karni Singh shooting range, Thyagaraj sports complex, Yamuna sports complex, Indira Gandhi sports complex और जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम, इन सबको नए सिरे से तैयार किया गया। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में इस खेल से जुड़े कई बड़े आयोजन हुए थे। ये स्टेडियम ही गेम्स का मुख्य स्थल भी था। उद्घाटन और समापन समारोह यहीं पर हुए थे। इतना ही नहीं, तब यमुना नदी के पूर्वी छोर पर अक्षरधाम मंदिर से पहले एक कॉमनवेल्थ गेम्स विलेज भी तैयार किया गया। तिरसठ दशमलव पाँच हेक्टेयर यानी एक सौ सत्तावन एकड़ में ये प्रोजेक्ट फैला हुआ था। इसमें residential zone, international zone, training area, games village area शामिल था। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम से खिलाड़ियों को कॉमनवेल्थ गेम्स तक आने और ले जाने के लिए एक नया रास्ता भी तैयार किया गया। बात करें दिल्ली मेट्रो की तो उसका विस्तार भी समय रहते गुड़गांव, जिसका नाम अब गुरुग्राम हो चुका है, वहां तक किया गया और साथ ही नोएडा तक भी मेट्रो को बढ़ाया गया। कॉमनवेल्थ गेम्स 2010 के लिए दिल्ली में इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट को भी मॉडर्न बनाया गया। टर्मिनल 3 पर कई काम किए गए और हर घंटे यहां से 75 से ज़्यादा फ्लाइट्स टेक ऑफ होने लगी थी। हवाई अड्डे को 6 लेन के दिल्ली गुड़गांव एक्सप्रेसवे से जोड़ा गया और Delhi airport metro express line के माध्यम से शहर से भी जोड़ा गया। ये तो बात हुई 13 बरस पहले की। अब हम 2023 में हैं। आइए जानते हैं कि G20 के लिए दिल्ली में क्या नया हुआ और राजधानी को इस समिट के लिए कितना बदला गया। दिल्ली में G20 summit का आयोजन Pragati Maidan के bharatmandapam में होगा। इसके लिए केंद्र सरकार ने Pragati Maidan का पूरी तरह से कायाकल्प कर दिया है। यहाँ ये बात भी जान लें कि जिस Pragati Maidan को G20 summit के लिए नए सिरे से तैयार किया गया, वो Pragati Maidan जब उन्नीस में बनकर तैयार हुआ था, तब भी इसकी वजह एक इंटरनेशनल इवेंट ही था। देश की सरकार ने जिस Pragati Maidan में रीडेवलपमेंट कराया है, वहां सबसे पहले बड़े पैमाने पर निर्माण कार्य पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने कराया था, वो भी नवंबर 1972 में हुए पहले अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले के लिए। तब इसमें 50 से ज़्यादा देश शामिल हुए थे। इस आयोजन के लिए तब इंदिरा सरकार ने 6 करोड़ की परियोजना से पुनर्विकास कार्य कराया था। तब Pragati Maidan को प्रदर्शनी मैदान के रूप में जाना जाता था। बात करें आज की, तो Pragati Maidan के एक और पुनर्विकास के लिए 2017 में हॉल ऑफ नेशंस और कई अन्य हॉलों को ध्वस्त कर दिया गया और उसकी जगह अब भव्य bharatmandapam बना है। यहाँ 3000 सीटों वाला एम्फी थिएटर बनाया गया, कई बैठक कक्ष और एक व्यापार केंद्र भी तैयार किया गया। 5500 कारों के लिए पार्किंग की व्यवस्था भी यहाँ की गई है। g20 summit के लिए Pragati Maidan के पास मूर्तियां लगाई गईं, जो यहाँ की खूबसूरती में चार चांद लगा रही हैं। g20 शिखर सम्मेलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय मीडिया सेंटर भी बनाया गया। bharatmandapam देश का सबसे बड़ा कन्वेंशन सेंटर है। ये पूरा कन्वेंशन सेंटर 123 एकड़ में फैला हुआ है। ये एरिया कितना बड़ा है, इसे ऐसे समझ सकते हैं कि ये फुटबॉल के 26 स्टेडियम के बराबर है। ये नाम भगवान बसवेश्वर के अनुभव मंडपम से प्रेरित है। bharatmandapam के आर्किटेक्ट संजय सिंह हैं। उन्होंने बताया था कि इसे दिल्ली की खिड़की के रूप में उन्होंने डिजाइन किया। ये भारत की पारंपरिक विरासत और विविधता को दुनिया के सामने दिखाता है। bharatmandapam लुटियंस दिल्ली से सटा हुआ है। इसमें सबसे ऊपर विंडो टू दिल्ली बनाई गई है। यहाँ से कर्तव्य पथ, राष्ट्रपति भवन और India गेट दिखाई देता है। 3 फ्लोर में बने bharatmandapam को मीटिंग, कॉन्फ्रेंस और एग्जीबिशन के लिए तैयार किया गया है। इसमें एक वीआईपी रूम भी है जिसे प्रधानमंत्री के लिए बनाया गया है। पहले फ्लोर पर 18 रूम बने हैं जिन्हें आमतौर पर कॉन्फ्रेंस के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। साथ ही वीआईपी लॉन्ज भी बने हैं। यहाँ 116 देशों के इंटरनेशनल सोलर अलायंस का प्रतीक सूर्य द्वार है। जीरो से इसरो तक भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान की कहानी बताते प्रगति चक्र हैं। 5 महाभूत आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी हैं। मंडपम परिसर में लॉस्ट वैक्स तकनीक के जरिए अष्टधातु से बनी दुनिया की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा स्थापित की गई है। इसकी ऊंचाई 27 फीट, चौड़ाई 21 फीट और वजन लगभग 18 टन है। नटराज की मूर्ति का निर्माण तमिलनाडु के स्वामीमलाई के पारंपरिक स्थापतियों द्वारा श्री राधा कृष्णन की अगुवाई में शिल्पशास्त्र में उल्लेखित सिद्धांतों और मापों का पालन करते हुए पारंपरिक लॉस्ट वैक्स तकनीक से किया गया है। दोस्तों, ये थी बदलती हुई दिल्ली को लेकर दी गई हमारी जानकारी। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्रतिक्रिया जरूर दें। मिलेंगे अगली बार एक नए वीडियो में कुछ नए अपडेट लेकर। आप देखते रहें Travel Junoon। नमस्कार।